राजेंद्र सिंह नहीं, Rajju bhaiya university में आप सभी लोगों को पता है कि जो UFM mass copy के अंतर्गत Form registration किए जा रहे थे, उसमें कई सारी update मैंने आपको दे दी थी। जैसे ही नोटिस आई थी, सबसे पहले वीडियो आपको हमारे चैनल पर ही मिला है और सबसे पहले मैंने भी बताया आपको कैसे क्या करना है, क्या प्रोसेस था, और आप सभी लोगों ने, सभी बच्चों ने देखा भी, इसको वीडियो को शेयर भी किया। दो तीन वीडियो मैं उस पर अपलोड कर चुका हूं, जिसमें मैंने एक वीडियो मैंने अपलोड किया था जिसमें मैंने कंप्लीट फिल करके फॉर्म बताया है आपको कैसे आपको Form registration करना है और उसकी लास्ट डेट क्या है, कब से क्या है, ये सारी चीज़ें देखो मैं बता चुका हूँ। अगर आपने वीडियो को नहीं देखा है तो वीडियो जाकर देख लीजिए, आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी, वहाँ से भी आप देख सकते हैं। इस वीडियो में बस ये मैं आप लोगों को बताने आया हूँ कि कल जो है बहुत सारे students, लगभग आठ दस students ने मैसेज किया था, कमेंट्स भी बहुत सारे students ने किए थे। तो जहाँ तक मैंने कमेंट्स के रिप्लाई भी कुछ बच्चों के दिया हूँ और कुछ बच्चों के नहीं दे पाए, क्योंकि जब ज़्यादा हो जाते हैं तो समय ज़्यादा लगता है, इसलिए बहुत ज़्यादा क्लियरिटी भी नहीं होती कमेंट्स में। तो मैं वीडियो के माध्यम से आपको बताऊंगा कि जो छात्रों ने ये registration form fill किया है और उनका पेमेंट नहीं हो पाया या किसी कारणवश से पेमेंट हो गया है, प्रिंट आउट नहीं निकाल पाए हैं, तो वो सारी चीज़ें आपको मैं यहाँ पर बताऊंगा इस वीडियो में, ठीक है, कैसे क्या करना है। तो सबसे पहले आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, आपको यहाँ वेबसाइट पर आ जाना है। इसकी वेबसाइट पर आने के बाद आप देखेंगे कि ये सारी चीज़ें पता है। यहाँ पर एग्जामिनेशन कॉर्नर पर आपको क्लिक करना है, तो एग्जामिनेशन कॉर्नर पर क्लिक कर देता हूँ मैं। क्लिक करने के बाद सीधा आप लोग नीचे आते हैं जैसे ही, तो यहाँ पर आप आपको दिखाई देता है, जैसे देखिए यहाँ पर कर ये वाली लिंक में आपने registration कर दिया, फॉर्म फिल हो गया। अगर यहाँ से आपका बैक जो बैक आ जाते हैं या फिर आपका प्रिंट आउट नहीं निकला, पेमेंट नहीं हो पाया है, लेकिन registration form fill हो गया है, तो आपको क्या करना है, फिर दोबारा से इस पर नहीं लॉगिन करना है, क्योंकि आप जब इस पर दोबारा लॉगिन करेंगे तो उसमें लिख कर आएगा you have already login या रजिस्टर्ड। तो यहाँ पर आपको इस पर नहीं, फिर ये दूसरी वाली लिंक पे क्लिक करना है, इस वाली पे। अगर आप एक बार यहाँ registration कर चुके हैं तो फिर इस वाली लाइन पर क्लिक करना है, इस वाली लिंक पर। तो जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे आप, तो यहाँ पर क्लिक करने के बाद, तो यहाँ पर क्लिक करने के बाद यहाँ भी वही प्रोसेस है, यहाँ पर अपना आप कोर्स सिलेक्ट करना है और फिर उसके बाद में जो भी आपका सेमेस्टर है, जो भी आपका सेमेस्टर है वो यहाँ पर सिलेक्ट कर देना है, जो भी आपका सेमेस्टर वो सिलेक्ट कर देना है, फिर रोल नंबर फिल कर देना है। यहाँ पर रोल नंबर फिल करने डेट ऑफ बर्थ फिल कर देना है और जैसे ही डेट ऑफ बर्थ फिल करेंगे तो इसके सामने आप सबमिट करेंगे तो आपके सामने पेज खुलकर आ जाएगा, ठीक है। तो जब जैसे ही आपके सामने पेज खुल, कैसा पेज खुलकर आएगा मैं आपको यहाँ से दिखा देता हूँ।
तो जैसे ही आप लोग देखेंगे, सबमिट करेंगे सबमिट वाले बटन पर, तो आपके सामने कुछ इस प्रकार से पेज खुल कर आएगा, जिसमें आपको यहाँ पर साइड में लिखा हुआ है फॉर एप्लीकेशन प्रिंट। तो यहाँ पर क्या करेंगे, अगर आपका पेमेंट हो गया है तो ये लिख कर आएगा, अगर पेमेंट नहीं हुआ होगा तो इस साइड पर लिख कर आएगा पेमेंट। तो यहाँ पर जैसे पेमेंट लिख कर आता है तो पेमेंट, अगर पेमेंट आपका नहीं हुआ तो उस पेमेंट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और पेमेंट करने के बाद आप देखेंगे फिर से लॉगिन करेंगे तो इस प्रकार से लिख कर आपके सामने आ जाएगा। तो ये प्रोसेस आपका था। यहाँ से देखिए फॉर एप्लीकेशन प्रिंट, तो यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो आप अपनी एप्लीकेशन जो प्रिंट है पेमेंट वाली वो डाउनलोड कर सकते हैं, जिसमें आपका पूरा डेटा रहेगा। तो ये था प्रोसेस आपका फिर से लॉगिन करने का। जो बच्चे कह रहे थे हमने पेमेंट कर दिया है, प्रिंट आउट नहीं निकाल पाया, तो उनके लिए है ये। मैंने बताया जैसे ही सबमिट करेंगे वहाँ पर लॉगिन करके तो यहाँ पर इस प्रकार से आ जाएगा। यहाँ पर फॉर एप्लीकेशन प्रिंट पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने आपकी प्रिंट आउट निकल कर आ जाएगा। सो आप सभी लोगों को मैंने ये भी बता दिया कैसे क्या करना है। अब दूसरी चीज़ ये है दोस्तों कि जो भी स्टूडेंट्स हैं BA BSc bcom के, जो इस बार सेकेंड ईयर के हैं या थर्ड ईयर के हैं या फर्स्ट ईयर के हैं, जिस भी ईयर के हैं, खास करके मैं बीएससी वालों की बात करता हूं और उसमें भी बीएससी बायो के जो स्टूडेंट्स हैं उनके लिए। तो मैं यहाँ पर आपको देखिए, जो फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट्स हैं जो एडमिशन ले रहे हैं या ले चुके हैं, और जो सेकेंड ईयर के स्टूडेंट्स हैं और थर्ड ईयर के जो स्टूडेंट्स हैं, सभी का जो है एग्ज़ाम भी होने वाला है, सब लोग तैयारी कर रहे हैं। तो यहाँ पर आपके लिए एक हेल्पफुल मैं बताने वाला हूँ एक चीज़ कि सभी फर्स्ट ईयर के जो प्रीवियस ईयर पेपर, जो पिछली बार फर्स्ट ईयर के एग्ज़ाम हुआ है उसके सभी पेपर आपको वीडियो में मैं एक सीरीज़ लाने वाला हूं, जिसमें फर्स्ट ईयर के पेपर को मैं बताऊंगा कौन से क्वेश्चन आएंगे और किसमें किस क्वेश्चन में कैसे क्या करना है। फर्स्ट ईयर का बीएससी बायो का, सेकेंड ईयर के बीएससी बायो के जो भी स्टूडेंट्स के जूलॉजी बॉटनी केमिस्ट्री सब्जेक्ट है, जूलॉजी बॉटनी या जूलो जो भी सब्जेक्ट है आपका, और थर्ड ईयर में जो भी आपका सब्जेक्ट है बॉटनी जूलॉजी केमिस्ट्री या जूलॉजी केमिस्ट्री जूलॉजी बॉटनी, कोई भी सब्जेक्ट है, इन सबके पेपर की सीरीज़ आने वाली है आपको। और प्रीवियस ईयर के जो पेपर पूछे जा चुके हैं क्वेश्चन, उनको आपको यहाँ पर मैं बताऊंगा कि उससे क्या होगा कि आप सभी को उससे हेल्प मिलेगी कि कैसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे और कैसे आपको उनको डील करना है। तो इस पर आप लोग का क्या कहना है कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख कर बताएं और अपने दोस्तों तक शेयर ज़रूर करें वीडियो। फ्रेंड्स, एक चीज़ और यहाँ पर आपको मैं इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ कि जो हमारा यूट्यूब चैनल है उस पर फाइव के सब्सक्राइबर कंप्लीट होने वाले हैं, यानी कि पाँच हज़ार सब्सक्राइबर कंप्लीट होने वाले हैं। कुछ ही सब्सक्राइबर हैं। आप सभी लोगों की हेल्प चाहिए इसमें कि आप सभी लोग इस वीडियो को शेयर करें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाएं ताकि वो लोग भी समझ सकें, जान सकें सारी चीज़ें। क्योंकि आपको Allahabad State University यानी कि Rajju bhaiya university की हर एक हर एक update आपको यहाँ से देखने के लिए मिलती है। और साथ ही आपको स्टडी मटेरियल भी अब यहाँ से प्रोवाइड करवाऊंगा मैं, जो भी बीएससी बायो के students हैं उनके लिए। सो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। और ये जो हमारा टारगेट है फाइव के सब्सक्राइबर का, इसको जल्द से जल्द पूरा करवाइए। आप, आप लोगों की ही हेल्प से ये कंप्लीट हो पाएगा, ठीक है।
सो थैंक यू दोस्तों, इस वीडियो में यही मैंने जो इन्फॉर्मेशन थी वो मैंने आपको दे दी। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और नेक्स्ट वीडियो सीधा मैं आपको लेकर आऊँगा पेपर के लिए। कोई update नहीं आती है तो सीधा पेपर को मैं लेकर आऊँगा जिसमें आपको बताया जाएगा, ठीक है। सो थैंक यू दोस्तों, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।